हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को लौकी उगाने का सबसे फास्ट तरीका बताऊंगी, जिससे कि आपका, वैसे तो लौकी के पौधे काफ़ी दिनों के बाद उगते हैं, लेकिन आज मैं वन वीक में आपको लौकी का पौधा कैसे उगाएं इसके बारे में बताऊंगी। फ्रेंड्स, वन वीक में आपका पौधा जम जाएगा और दो पत्ते भी उसमें आ जाएंगे। तो ये जो सीड्स थे लौकी के, ये मैंने ओवरनाइट इनको सोक करने को रख दिया था और इसमें से जो है कुछ सीड्स तो नीचे बैठ गए हैं, अधिकतर सीड्स नीचे बैठ गए हैं तले में और कुछ अभी तैर रहे हैं। तो हम दो तीन घंटे और रेस्ट इंतज़ार करते हैं इनके बैठने का। अधिकतम हम 24 घंटे तक इंतज़ार कर सकते हैं। 24 घंटे तक यदि ये सीड्स नहीं बैठे तो हम इन्हें फिर नहीं बोएंगे, क्योंकि ये सीड्स जो हैं ख़राब होंगे, जो ऊपर तैर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, वैसे तो दो तीन घंटे बाद हमारे ये सीड्स मुझे लगता है कि बैठ जाएंगे। अभी तीन चार घंटे बाद या जब भी ये बैठेंगे उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे फ्रेंड्स। और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को Subscribe करिएगा। तो मिलते हैं। ये देखिए तीन चार घंटे के बाद का रिजल्ट है। तीन चार घंटे के बाद सारे सीड्स जो है नीचे पानी की में बैठ चुके हैं और ये सारे सीड्स हमारे अच्छे हैं, ये सारे के सारे जो है जम जाएंगे। तो हम ये जो पानी है इसे हम हटा लेंगे और एक कॉटन का कपड़ा ले लेते हैं। ये जो है सारे सीड्स हम इस कपड़े में रख लेंगे और इनको अच्छे से इनका पानी जो है पोंछ लेंगे अच्छे से। ये कॉटन का कपड़ा इससे हम अच्छे से पोंछ लेंगे और कपड़े को खोल के फिर से इसे जहाँ फैला लेंगे कपड़े पर, जो जहाँ पर सूखा है सूखी जगह पर इसे फैला लेंगे। और 10-15 मिनट तक हम इसे पंखे के नीचे या फिर ऐसी जगह खिड़की के पास या जहाँ पर भी हवा आती है वहाँ पर रख देंगे, ताकि इसका जो बाहर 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 से ये सूख जाए, चिपचिपा ना रहे बिल्कुल भी बाहर से। तो हम इसको जो है रख देंगे ऐसे खुले खुल खोल के, और तब तक हम जो है दूसरी तैयारियां कर लेते हैं। इसकी सॉइल जो है उसको तैयार कर लेते हैं फ्रेंड्स। वैसे तो लौकी के सीड्स जमने में काफ़ी जो है टाइम लगाते हैं और बाकी तो सब जम जाते हैं, कद्दू, तुरई और खीरा ये सब तो जल्दी जम जाते हैं, लेकिन लौकी के जो हैं सीड्स जल्दी नहीं जमते हैं फ्रेंड्स। तो ये तरीका है, आप फटाफट जो है अपना पौधा तैयार कर सकते हैं, क्योंकि ये टाइम आ गया है लौकी को बोने का। और देखिए मैंने ये जो है अपने गार्डन की नॉर्मल सॉइल ले रखी है, जो हमारे गार्डन में है, कोई उसमें बालू या कुछ भी मैंने ऐड नहीं किया है फ्रेंड्स। उसमें बस फिफ्टी परसेंट मैंने जो है काउडन कंपोस्ट मिला दिया है। अच्छे से सड़ी हुई गोबर की खाद मैंने पचास परसेंट, आधी मिट्टी और आधा गोबर की खाद मिला दी है। और इनको अच्छे से उनके जो डेले हैं उनको अच्छे से तोड़ लिया है, बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी मैंने बना दी है फ्रेंड्स। इस तरह की मिट्टी लेंगे तो आपका पौधा काफ़ी हेल्दी होगा।
तो और इसके देखिए सीड्स सारे बाहर से बिल्कुल भी पानी नहीं है इनमें, बाहर से चिपचिपे नहीं है बिल्कुल भी, अंदर तो गीले रहेंगे ही रहेंगे, गीले रहना ज़रूरी भी है। और अब हम जो है ये जो है एप्सम सॉल्ट है, यानी कि ये मैग्नीशियम सल्फेट होता है, इसे डालने से जो है ये पौधे को जो है जमने में मदद करता है और पौधे की अच्छी ग्रोथ भी होती है, उनकी जड़ों के लिए काफ़ी अच्छा है, उनकी स्टेम के लिए काफ़ी अच्छा है, पौधे की ऑल ओवर हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो हम ऊपर की जो लेयर है मिट्टी की एक इंच के आस के बराबर, उतने में ही इसे डालेंगे, पूरी पूरी सॉइल में इसे हम मिक्स नहीं करेंगे, बस ऊपर की लेयर में हम इसे डाल देंगे इस तरह से। और इसके बाद हम जो है सीड्स जो है इसमें बोने के लिए ये मिट्टी हमारी तैयार है। और सीड जो बीज हैं इसके, उनको हम ज़्यादा गहरा नहीं डालेंगे, लगभग एक इंच के बराबर हम जो है उंगली का जो पोर होता है ऊपर वाला, वहीं तक हम उंगली उतना ही गहरा हम गड्ढा बना लेंगे छोटे-छोटे। और हमारी ये जो सॉइल है ये भुरभुरी है, काफ़ी सॉफ्ट है, हार्ड सॉइल नहीं है। इसको हम ऐसे चपटा ही रखेंगे फ्रेंड्स, कई लोग इसको सीधा या उल्टा रखते हैं, लेकिन हम चपटा रखेंगे इस तरह से। और हल्की सी ऊपर से हम जो है मिट्टी से इसे ढक देंगे इस तरह से। तो इस सारे के सारे जो है सीड्स हम इसी तरह से बो देंगे और ऊपर से डाल देंगे पानी। तो फ्रेंड्स पानी थोड़ा सा और डालेंगे। इतन ये अभी हमने एक जो है बीज बोना, एक जो है छूट गया था, इसे हम अच्छे से बो देते हैं। और अब हम सा पूरे जो है सॉइल को अच्छे से गीला कर लेंगे, क्योंकि इसके नीचे ड्रेनेज होल है और हमने नीचे काफ़ी जो है कंकड़ पत्थर रखे हुए हैं, जिससे कि पानी बिल्कुल भी गमले में रुकेगा नहीं, सारा का सारा एक्स्ट्रा जो वाटर होगा वो ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाएगा। तो अच्छे से हम इसमें पानी डाल देंगे और इस तरह से। और जो, जो है बीच बीच में हम चेक भी करते रहेंगे, जब हम, जब तक ये जमेंगे नहीं हम चेक भी करते रहेंगे। हल्की सी मॉइस्ट रहनी चाहिए ये सॉइल, तो सूखनी नहीं चाहिए। तो अब नेक्स्ट स्टेप हम इनमें क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम एक जो है पारदर्शी जो इस तरह की ट्रांसपेरेंट जो है ये पॉलीथीन है इसको ले लेंगे। हम रंगीन वाली नहीं लेंगे, ब्लैक या और कलर की नहीं लेंगे, वाइट वाली लेंगे। ट्रांस इसके अंदर जो है सूरज की किरणें चली जाएंगी। तो इस तरह की हम पन्नी लेंगे और वो इसमें थोड़े से होल कर लेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से, ताकि एयर, एयर भी इसमें जाती रहे। इस तरह से होल कर लेंगे और इस तरह से जो है इसे रखेंगे और इसे ऐसा करके हम इसे फुल सन में रखेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि इस समय थोड़ी सी ठंड है। ठंड में जो है इसको जमने के लिए थोड़ी सी गर्मी भी चाहिए होती है, इसलिए जहाँ पर पूरे दिन धूप आती हो, देर तक जहाँ पर धूप आती है वहाँ पर हम इसे रख देंगे। और ये जो पन्नी लगाने का कारण है फ्रेंड्स, जो इसकी जो सॉइल है वो उसमें से जो है मॉइस्चर बना रहेगा, इसमें नमी जल्दी उड़ेगी नहीं, इसलिए हमने पन्नी ऊपर से ढक दी है। तो देखिए मैं एक सप्ताह बाद आपको से मिल को दिखा रही हूँ। तो वन वीक के बाद देखिए ये दो पौधे तो ये हमको दिखाई दे रहे हैं जम गए हैं और दो पौधे इसमें और हैं। देखिए दिखाती हूँ अभी मैं आपको, दिख नहीं रहे होंगे। तो ये देखिए मैंने ये बाहर आने की तैयारी कर रहा है। तो ये देखिए छोटा सा बेबी प्लांट यहाँ पर भी है और एक इधर भी है, क्योंकि मिट्टी थोड़ी सी ऊपर उठी हुई लग रही है, इसके मतलब है कि नीचे से कोई मिट्टी को ऊपर को धकेल रहा है। देखिए यहाँ पर भी एक छोटा सा बेबी प्लांट है। तो चार तो ये हमको दिखाई दे रहे हैं और शायद नीचे से और भी आ रहे होंगे, लेकिन जो है अभी नहीं दिखाई दे रहे, तो हम छेड़छाड़ नहीं कर सकते उनके साथ। तो फ्रेंड्स देखिए वन वीक का रिजल्ट है। वन वीक बाद इस तरह का हमारे ये जर्मिनेट हो गए थे। तो ये बहुत ही फास्ट तरीका है आपके उगाने का। आप भी ट्राई करिएगा और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिएगा कमेंट करके। Thanks for watching.